जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, नॉर्मली ज्ञान सर, स्मॉल लेटर में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, GEOGRAPHY के एक और लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम लोग 18वें लेक्चर में पहुंच चुके हैं। दो लेक्चर और बचे हैं, GEOGRAPHY हो जाएगी खत्म। इसको रिवीजन करिए मल्टीपल टाइम्स, काफ़ी ज़्यादा डायरेक्टली इससे आपको सवाल देखने को मिलेंगे, रट लीजिएगा एकदम, ठीक है। चलिए, तो आज का प्रश्न है 426 से शुरू होगा। कह रहा है select the incorrect option among the following. निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना है, कौन सा गलत है? Chiapas plateau USA, Columbia plateau USA, Great Basin plateau USA, Colorado plateau USA. कौन सा मैच नहीं कर रहा है सही? तो देखिए चियापस प्लेट्यू ये यूएसए में नहीं है, ये कहाँ पे पड़ेगा? ये आपके मैक्सिको में है। अभी मैं आप दिखा देता हूँ आपको, ये मैक्सिको में है चियापस प्लेट्यू। बाकी Columbia plateau USA, Great Basin plateau USA, Colorado USA. ये दिख रहा है आपको मैप, ये आप देख सकते हो, ये चियापस प्लेट्यू यहाँ पे मिलेगा। तो ये आप देख सकते हो चियापस जो है, ठीक है, ये मैक्सिको में पड़ जाएगा, मैक्सिको में। चलिए अगले प्रश्न पे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? विच स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, ये बताना है आपको। गोबी मरुस्थल मंगोलिया और चीन, कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना, तकला मकान मरुस्थल चीन और काराकुम मरुस्थल कजाकिस्तान। कौन सा ऑप्शन गलत है ये पहचानना है। देखिए गोबी डेजर्ट मंगोलिया चाइना में बिल्कुल सही है, कालाहारी डेजर्ट बोत्सवाना में है, ठीक है ये, और नामीबिया और आपके साउथ अफ्रीका के भी कुछ पार्ट में आ जाता है। टकला मकान चाइना में है, काराकुम डेजर्ट तुर्कमेनिस्तान में है, ये कजाकिस्तान में नहीं, कहाँ पे है? तुर्कमेनिस्तान में है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका गलत। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जलसंधि काला सागर को मरमरा सागर से जोड़ती है? Which of the following strait connect Black Sea to Marmara Sea? Formosa Strait, Florida Strait, Strait of Gibraltar या बॉस्फोरस स्ट्रेट। तो ये आप देख सकते हो, आपके मैप में दिख रहा होगा आपको, ये कौन सा है? सी ऑफ मरमरा दिख रहा है आपको, सी ऑफ मरमरा, ये है सी ऑफ मरमरा, ठीक। ये देखिए बॉस्फोरस स्ट्रेट है जो ब्लैक सी को जोड़ता है, ठीक है, बॉस्फोरस स्ट्रेट जोड़ता है ब्लैक सी को सी ऑफ मरमरा से, ठीक है। इस मैप में भी देख सकते हो आप, ये देखो बॉस्फोरस स्ट्रेट है, ये सी ऑफ मरमरा को ब्लैक सी से जोड़ता है। याद रखना टर्की में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये फ्लोरिडा स्ट्रेट, ये आपको पता ही है, ये देखिए फ्लोरिडा स्ट्रेट है जो अटलांटिक ओशन को गल्फ ऑफ मैक्सिको से जोड़ता है। और ये आपका स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है, देखिए ये जो मेडिटेरेनियन सी को जोड़ता है अटलांटिक ओशन से, ठीक। और स्पेन को अफ्रीका से अलग करता है, यानी यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। ऐसे ही ये फार्मोसा स्ट्रेट है, है ना, जिसको ताइवान स्ट्रेट भी बोलते हैं, ईस्ट चाइना सी को साउथ चाइना सी से कनेक्ट करता है, ठीक है।
तो ये सब आपके एग्जाम में पूछता है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। ये सब mapping पे बेस्ड सवाल होते हैं, तो आपकी प्रैक्टिस जितने एमसीक्यू मैंने करा इससे हो जाएगी। बाकी स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज पे कंप्लीट आपको शॉर्ट नोट्स mapping के मिल जाएंगे, वर्ल्ड GEOGRAPHY के कंप्लीट लिस्टिंग मिल जाएगी, पेड क्विज, टेस्ट सीरीज कंप्लीट एक ही जगह पे आप तैयारी करना चाहते हैं तो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज से जोड़ सकते हैं। चार सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी झील उत्तरी अमेरिका की ग्रेट लेक के अंतर्गत नहीं आती है? Which of the following lake does not came under the Great Lakes of North America? Superior, Michigan, Titicaca या हुरॉन? तो देखो बहुत ही आसान है। ग्रेट लेक जो नॉर्थ अमेरिका की है कौन सी है? होम्स है भाई, Holmes, Huron, Ontario, Michigan, Erie, Superior, जिसमें से मिशिगन पूरी तरह से यूएसए में आती है, है ना, और बाकी कनाडा यूएसए के बॉर्डर पे आती है। लेक टिटिकाका जो है ये पेरू और बोलीविया इसके बॉर्डर पे है, दोनों ही देशों में पड़ती है। मैप देख लेते हैं, ये देख सकते हो आप लेक टिटिकाका, ये पेरू और बोलीविया के बॉर्डर पे पड़ती है, ठीक है। चार सौ तीस देखते हैं, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना, कौन सा विकल्प गलत है? लिम्पोपो नदी, यह नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है। माही नदी, यह कर्क रेखा को दो बार काटती है। अमूर नदी यह चीन और रूस के बीच सीमा बनाती है। मेकोंग नदी यह दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे लंबी नदी है। इंग्लिश में देखें अगर, Limpopo river, this river crosses the equator twice. Mahi river, it crosses the Tropic of Cancer twice. Amur river, it forms the border between China and Russia. Mekong river, it is the longest river in South East Asia. तो देखिए यहाँ पे गलत जो है पहला हो जाए, क्योंकि जो लिम्पोपो नदी है ये इक्वेटर को नहीं काटती है दो बार। मैप दिखाता हूँ आपको, ये देख रहे हो आप लिम्पोपो नदी जो ये है जिम्बाब्वे साउथ अफ्रीका के बॉर्डर पे भी है, बोट्सवाना पे भी है, मोजाम्बिक में भी है, इंडियन ओशन में गिरती है। ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को काटती है। किसको काटती है? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को दो बार कट करती है, ठीक है। तो ये गलत है ऑप्शन, क्योंकि इक्वेटर को नहीं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को कट करती है। बाकी सही है, माही नदी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटती है, भारत में है ये। आमूर नदी बॉर्डर बनाती है बिटवीन चाइना एंड रशिया, इसका मैप दिखा देता हूँ आपको, ये देख सकते हो आपको बॉर्डर दिख रही है आमूर रिवर, ठीक है। ये चाइना और रशिया का बॉर्डर भी बनाती है आमूर रिवर, ठीक है। यानी पहला ऑप्शन इसका गलत हो जाएगा। चार सौ इकतीस देख लेते हैं क्या कह रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी विश्व का सबसे बड़ा नदी तंत्र बनाती है? Which of the following river forms the world largest river system? Nile river, Amazon river, Mississippi Missouri river या वोल्गा रिवर? तो समझ गए होगे दोस्तों, दुनिया की सबसे लार्जेस्ट रिवर सिस्टम जो बनाता है वो है अमेजॉन नदी। कौन सी? अमेजॉन नदी, जो कि ब्राज़ील में बहती है, ठीक है, अमेजॉन नदी। मिसिसिपी मिसौरी ये यूएसए में बहती है। वोल्गा नदी आपको पता है रशिया में, और नाइल नदी आपको पता है अफ्रीका में बहती है, इजिप्ट वगैरह में, ठीक है। तो इसका आंसर अमेजॉन हो जाएगा। चार सौ बत्तीस कह रहा है निम्नलिखित गर्तों को उनकी गहराइयों के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। Arrange the following trenches on the basis of depth in ascending order. अब असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है छोटे से बड़े में सेट करना। तो प्योर्तो रिको, मिंडानो और टोंगा, इन तीनों में से कौन सबसे छोटा है और कौन सबसे बड़ा है?
देखिए यहाँ पे आपको प्यूर्टो रिको मिल जाएगा, ठीक है, अटलांटिक ओशन में है नंबर एक। और ये आपको मिंडानो ट्रेंच दिख जाएगा, यहाँ पे मिंडानो ट्रेंच कहाँ पे है ये? फिलीपींस के पास मिलेगा आपको मिंडानो ट्रेंच। और ये देखिए टोंगा ट्रेंच, ये भी पैसिफिक ओशन में, ये कहाँ पे? पैसिफिक ओशन में, सबसे डेप्थ यही है टोंगा ट्रेंच, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा यही Puerto Rico, Mindanao, Tonga, option A सही हो जाएगा, ठीक है। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, सारे जो ट्रेंच है, ठीक है, वो मैं एक अलग से शॉर्ट्स ऐसा करता हूँ क्विक रिवीजन की सीरीज़ में, टॉप दस आपको याद रखने बस, ठीक है, उसी में से आपको घटते बढ़ते क्रम में पूछ लेगा। इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ट्रेंचेस, कौन सा ट्रेंच कौन से ओशियन में है ये, और उसका असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर, बस दस ट्रेंच आपको याद रखने होंगे, इन्हीं में से पूछ लेगा। मैं क्विक रिवीजन में आपको लिस्टिंग से करा दूंगा, उसके लिए टेंशन ना लो। चलो, निम्नलिखित में से कौन सी जलधारा की प्रकृति ठंडी है? Which of the following current is cold in nature? Kuroshio current, Alaska current, El Nino current या वेनेजुएला करंट, ठीक है। मैंने आपको बताया था प्लीज़ कि ओशियन करंट जरूर कर लेना, ओशियन करंट पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, मैं लिंक दे दूंगा कमेंट बॉक्स में ढूंढ के अभी। ओशन करंट जरूर कर लेना, बहुत ही आसान है और इंपॉर्टेंट है। एक सवाल ओशन करंट से ज़रूर आता है, ठीक है। अब इनमें से कौन सा कोल्ड करंट है, आइए देखते हैं मैप के थ्रू। देखिए ऐसे तो इसमें बहुत सारे हैं ना, पर जो तरीका है वो मैंने क्विक आसानी के थ्रू बताया कि कैसे पहले अटलांटिक ओशन के करंट देखे जाते हैं। जो इस साइड होते हैं ईस्ट साइड पे, वो कैसे होते हैं, गर्म होते हैं, और जो वेस्ट साइड पे होते हैं वो ठंडे होते हैं। तो ये देखिए आपको वेस्ट साइड पे दिख रहा है ना वेनेजुएला करंट, तो ये कोल्ड करंट है। बाकी दिख रहा है आपको क्यूरोशियो करंट है, कैनराई करंट है, कैलिफोर्निया करंट है। तो ये ओशन करंट प्लीज़ एक बार कर लीजिए मैप को देख के, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कहेंगे तो मैं इस पर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा विथ ट्रिक्स, आपको रटवा दूंगा, ठीक है। तो वेनेजुएला करंट कैसा है, कोल्ड करंट है, और क्यूरोशियो अपना वार्म करंट हो जाएगा। और अलास्का भी आपको दिख रहा है, ये देखिए अलास्का करंट है, अलास्का ठंडी जगह, पर अलास्का करंट जो है ये कैसा है आपको दिख रहा है, वार्म करंट है अलास्का करंट, ठीक है। तो इसका सही आंसर वेनेजुएला करंट हो जाएगा। चलिए, समुद्र में निम्नलिखित में से किस लवण की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? Which of the following salt is found in maximum amount in the sea? Calcium sulphate, potassium sulphate, magnesium sulphate या कैल्शियम कार्बोनेट। क्या पाया जाता है अधिक मात्रा में समुद्र में? तो समुद्र में आपको सबसे ज़्यादा अमाउंट में मिलेगा मैग्नीशियम सल्फेट। क्या मिलता है? मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है, सी हो जाएगा इसका आंसर। 435 देख लेते हैं। पछुआ पवनों को कितने डिग्री अक्षांश पर प्रचंड पवनों की संज्ञा दी जाती है? At how many degree latitude the westerly winds are given the title of furious winds? 60 degree, 50 degree, 40 degree या नन ऑफ the above. क्या इसका होगा सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर होना चाहिए 50 डिग्री, कि जो भी पच-, प-, पछुआ पवने हैं मतलब वेस्टर्ली विंड्स है, वो फ्यूरियस कहलाई जाती हैं जब वो 50 डिग्री से ऊपर बहती हैं, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। पछुआ पवनों को कितने डिग्री अक्षांश पर प्रचंड पवनों की संज्ञा दी जाती है? 50 पर, ठीक है। अब 50 नॉर्थ और साउथ दोनों ही पे हो जाएगा, इतना अंडरस्टूड होना चाहिए।
चलिए, निम्नलिखित में से किस प्रकार की पॉडजोल मिट्टी मध्य अक्षांशीय पतझड़ वनों की पेटी में पाई जाती है और इनमें ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है? Which of the following type of podzol soils are found in the belt of mid latitude deciduous forest and have high humus content? धूसर पॉडजोल, धूसर भूरी पॉडजोल, लाल पीली पॉडजोल या लाल पॉडजोल, मतलब grey podzol, greyish brown podzol, red yellow podzol या रेड पॉडजोल। तो इस टाइप के सवाल बहुत पूछे जाते हैं RO-ARO में स्पेशली, है ना, इन डेप्थ सवाल है ये, GEOGRAPHY काफ़ी आती है। देखिए जितनी भी ये मिड लैटिट्यूड डेसिडुअस फॉरेस्ट हैं ये सब, ठीक है, ये एरिया में आएंगे mid latitude, mid latitude deciduous forest. और यहाँ पे जो सॉइल है वो ग्रेइश ब्राउन पैटजोल मिलती है, कैसी? धूसर भूरी पॉटजोल, ठीक है, आपको ये याद रखना होगा। चलिए चार सौ सैंतीस देखते हैं, कह रहा है which of the following soil is the most fertile soil in the world and it is considered to be similar to chernozem soil. निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी विश्व की सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी है एवं वह चरंजोम मिट्टी के समान मानी जाती है? ठीक है, कौन सा इसका सही होना चाहिए? अल्फीसोल, स्पोडोजोल, मोलीजोल या एरिडोजोल। तो इसका सही आंसर होना चाहिए दोस्तों मोलीजोल। क्या हो जाएगा? मोलीजोल, ठीक है। चलिए चार सौ अड़तीस देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृदा अपरदन का मानव निर्मित कारक नहीं है? Which of the following factor is not a man made factor of soil erosion? ठीक है, बहुत ही आसान है। Over grazing, unscientific agriculture, water flow problem या नन ऑफ the above. ठीक है, अति पशुचारण, अवैज्ञानिक कृषि, जल प्रवाह की समस्या या नन ऑफ the above. तो बिल्कुल दोस्तों ये तीनों ही आपको दिख रहे हैं, तो मैन मेड कारण ही है, तो तीनों ही मैन मेड है। उसमें पूछा मैन मेड नहीं है तो ऐसा तो कोई नहीं है, यानी नन ऑफ these हो जाएगा। ठीक है, चार सौ उनतालीस क्या कह रहा है? चार सौ उनतालीस में कह रहा है गलत विकल्प आपको पहचानना है, सेलेक्ट the incorrect statement. उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन महोगनी, मध्य अक्षांशीय सदाहरित वन हेमलॉक, भूमध्य सागरी वन कॉर्क और शंकुधारी one spruce. Tropical evergreen forest mahogany, mid latitude evergreen forest hemlock, Mediterranean forest cork और कॉनीफेरस फॉरेस्ट स्प्रूस। तो देखिए ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट महोगनी पेड़ मिलते हैं, हेमलॉक जो है ये कॉनीफेरस फॉरेस्ट में मिलते हैं, कहाँ पे? कॉनीफेरस में ही मिलते हैं, तो ये गलत है। मेडिटेरेनियन फॉरेस्ट कॉर्क और कॉनीफेरस फॉरेस्ट स्प्रूस, ये भी सही है। तो हेमलॉक याद रखना कॉनीफेरस होते हैं, ठीक है, जो नुकीले टाइप की नहीं होती पत्तियां जिसमें, उसको बोलते हैं। चार सौ चालीस देख लेते हैं। दो हज़ार सात में आयोजित बाली सम्मेलन का उद्देश्य किस वर्ष तक ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन की दर को दो हज़ार के स्तर तक कम करना है? The objective of Bali conference held in two thousand seven is to reduce the rate of greenhouse gas emission to two thousand level by which year? twenty thirty, twenty thirty five, twenty fifty या ट्वेंटी फोर्टी। क्या होना चाहिए इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो हज़ार पचास। क्या हो जाएगा? दो हज़ार पचास। याद रखना दो हज़ार सात में जो बाली सम्मेलन हुआ था इसका उद्देश्य था कि ग्रीन हाउस जो गैसें हैं उत्सर्जन को दो हज़ार के स्तर तक कम करेंगे दो हज़ार पचास तक। ठीक है, डायरेक्टली वन लाइनर फैक्चुअल सवाल है, याद रखिएगा, पूछ सकता है। ठीक है, चलिए चार सौ इकतालीस देखते हैं। पहली बार यह सहमति हुई कि कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन के संबंध में प्रत्येक देश अपने लक्ष्य निर्धारित करेगा।
ऊपर दिए गए वाक्य में सही विकल्प का चयन करना है। For the first time it was agreed that each country would set its own target regarding the emission of carbon dioxide. Select the correct option. ठीक है, कब ये डिसाइड हुआ था ये आपको बताना है इसमें। कोप 21, कोप 22 या कोप 23। कोप मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। तो इसको कब करा गया दोस्तों, बताइए इसका सही उत्तर। तो बहुत ही आसान है, मैं चाहता हूँ इसका आंसर आप मुझे ऐसे लिखिए 441 और कमेंट में दीजिए कितने लोग इसको सही बता पाते हैं। बहुत ही आसान है, न्यूज़ में काफ़ी रहता है ये। अगला कह रहा है निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना है। Select the incorrect option relating to shifting agriculture. Jhum north east India में झूम बोलते हैं, बत्रा साउथ ईस्ट राजस्थान में बोलते हैं, पोडू आंध्र प्रदेश में बोलते हैं, या नन ऑफ these. इनमें से कौन सा गलत है? तो कोई भी इसमें गलत नहीं होगा, तीनों बिल्कुल सही है। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को झूम बोलते हैं, बत्रा बोलते हैं साउथ ईस्ट राजस्थान में, पोडू बोलते हैं आंध्र प्रदेश में। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन से दो देश समान मात्रा में तांबे का उत्पादन करते हैं? Which of the following two country produce same amount of copper? Chile Australia, Australia Peru, Peru Mexico, Mexico या यूएसए। ठीक है, कौन सा करते हैं सही? तो बहुत ही आसान है दोस्तों, मैक्सिको और यूएसए सबसे ज़्यादा प्लेट्यूज आपको यहीं देखने को मिलेंगे। तो कॉपर का उत्पादन सेम अमाउंट में होता है मैक्सिको और यूएसए में। ठीक है, आई होप क्लियर है आपको। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किन दो देशों के पास लगभग एल्यूमिनियम के समान भंडार है? Which of the following two countries have almost the same reserves of aluminium? China Canada, Canada Russia, Russia UAE, UAE या इंडिया। किस कंटेक्स्ट में सवाल है? एल्यूमिनियम के रिजर्व के कंटेक्स्ट में सवाल है। तो देखिए भारत और यूएई इनके पास एल्यूमिनियम के जो रिजर्व है वो ऑलमोस्ट सेम मात्रा में, ठीक है, किसके पास? यूएई और इंडिया। चलिए 445 देखें अगर, निम्नलिखित में से किस देश के पास विश्व के कुल चांदी के भंडार का लगभग 18% है? Which of the following country has almost 18% of total silver reserve of the world? मतलब पूरी दुनिया में जितना उसका 18% उस देश के पास है। ऑस्ट्रेलिया, पेरू, रशिया या चाइना। इसका क्या सही उत्तर होना चाहिए? तो इसका सही उत्तर है पेरू। कौन सा सही उत्तर है? पेरू। ठीक है, 18% पूरी दुनिया का सिल्वर रिजर्व खाली और खाली पेरू के पास है। 446 देखते हैं, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना है। Which statement is incorrect? किसके कंटेक्स्ट में? लौह अयस्क के प्रमुख खनन केंद्रों से संबंधित। Related to the major mining centre of iron ore. China Manchuria, Australia Pilbara region, Peru Galicia region, South Africa Potsberg region. कौन सा सही होगा? तो देखिए यहाँ पे जो पेरू है ये गैलीविया रीजन में नहीं, ये स्वीडन में है। ठीक है, गैलीविया रीजन कहाँ पे है? स्वीडन में है, ना कि पेरू में है। पिलबारा रीजन ऑस्ट्रेलिया में है, चाइना मंचूरिया और साउथ अफ्रीका पोट्समबर्ग, ये सब आयरन ओर की मेजर माइनिंग है। याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आयरन ओर की माइनिंग के लिए। 447 देख लेते हैं क्या कह रहे हैं।
निम्नलिखित देशों को उनके हीरे के भंडार के प्रतिशत के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। Arrange the following countries in ascending order on the basis of percentage of diamond reserve, ठीक है, छोटे से ज़्यादा में रिजर्व करना है। बोट्सवाना, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इन तीन कंट्री को, ठीक है, कि किसके पास कम है और किसके पास ज़्यादा है, ठीक है। तो देखिए बहुत ही आसान है। डायमंड रिजर्व के मामले में अगर आप देखेंगे तो सही क्रम क्या बैठेगा इसका, तो देखिए ओवरऑल अगर आप पूरी दुनिया में देखेंगे ना तो पूरी दुनिया में तो सबसे ज़्यादा डायमंड रिजर्व आपको रशिया में देखने को मिलेंगे। उसके बाद आता है आपका दूसरे नंबर पे अगर देखेंगे तो कौन आएगा, बोट्सवाना आता है। दूसरे नंबर पे कौन आता है, बोट्सवाना आता है। और जो लेटेस्ट डाटा मैं बता रहा हूँ आपको, तीसरे नंबर पे फिर अंगोला आ जाएगा, डेमोक्रेटिक कांग्रेस, साउथ अफ्रीका उसके बाद आता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की गिनती बहुत नीचे है, तो इसलिए इसका जो सही ऑप्शन इसके हिसाब से बनेगा ना तो वो ये बनना चाहिए साउथ अफ्रीका, फिर क्योंकि बोट्सवाना के पास ज़्यादा है, ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया हो जाना चाहिए, ठीक है, यानी इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए चार सौ अड़तालीस देख लेते हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है, सिटीज़ और industries. Pittsburgh ship building, Ottawa iron and steel, Bradford woollen textile, Stockholm paper industry. कौन सा विकल्प सही मैच कर रहा है पहचानिए। देखिए ब्रैडफोर्ड ये ऊनी वस्त्र के लिए फेमस है क्या, तो बिल्कुल ये वाला सही हो जाएगा। अब सवाल ये होता है कि ब्रैडफोर्ड आपको अगर पता ही नहीं होगा कौन से देश में है तब, तो ब्रैडफोर्ड जो है ये यूनाइटेड किंगडम में है, पहली चीज़ ये याद रखो। कहाँ पे है, यूनाइटेड किंगडम में। ये बिल्कुल सही मैच कर रहा है, वुलन इंडस्ट्री के लिए फेमस है। अब देखिए वो पीटर्सबर्ग अलग है, पिट्सबर्ग अलग है। पिट्सबर्ग जो है ये यूएसए में है, जो कि किसके लिए फेमस है, स्टील इंडस्ट्री के लिए फेमस है, ठीक है, किसके लिए, स्टील इंडस्ट्री के लिए फेमस है। और ओटावा आपका शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री, और यहाँ देखिए स्टॉकहोम कागज़ उद्योग भी ठीक ही है, क्योंकि यहाँ भी पेपर इंडस्ट्री तो स्टॉकहोम में है ही है ना, स्वीडन में, ठीक है, ओटावा कनाडा में, तो यहाँ पे ये भी सही होना चाहिए वैसे। चलिए चार सौ उनचास देख लेते हैं। ट्रांस कैनेडियन महामार्ग प्रशांत महासागर और दो डैश दोनों को तटों को जोड़ता है। The trans Canadian highway connect the coast of both Pacific Ocean and dash. बताओ जो ट्रांस कैनेडियन हाईवे वो किसको कनेक्ट करता है, पैसिफिक ओशन की कॉस्ट को और अटलांटिक, आर्कटिक, अंटार्कटिक या सदर्न ओशन। हिंदी में कहें तो अटलांटिक महासागर, आर्कटिक, अंटार्कटिक ये तो सेम ही है, दक्षिणी महासागर सदर्न को बोल देंगे। तो इसका जो सही उत्तर है वो है अटलांटिक ओशन। मैप देख लेते हैं, जो ट्रांस कैनेडियन हाईवे किसको कनेक्ट करता है, पैसिफिक ओशन को अटलांटिक ओशन से। मतलब ये आप देखोगे ना, जो ट्रांस कैनेडियन हाईवे कहाँ से शुरू होता है, देखो ये पूरा अटलांटिक ओशन से शुरू होता है और ये पूरा पैसिफिक ओशन तक ख़त्म होता है, ठीक है। बहुत ही बड़ा हाईवे है ये एक, जो अटलांटिक और पैसिफिक को जोड़ता है। चलिए आज का अंतिम प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सी नहर सुपीरियर झील को ह्यूरॉन से जोड़ती है? Which of the following canal connect Lake Superior to Lake Huron? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। Panama, Suez canal, Kiel canal या नन ऑफ these. आइए मैप देखते हैं।
तो ये देखिए कनेक्ट करता है लेक सुपीरियर को हुरॉन से सू कैनाल। कौन सी कैनाल? सू कैनाल है, सू कैनाल, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, सू कैनाल। तो लेक सुपीरियर को हुरॉन से कौन जोड़ता है? शू कैनाल जोड़ता है। तो इसका हो जाएगा नन ऑफ the above. क्या हो जाएगा? नन ऑफ the above, ठीक है। ये था आज का लेक्चर, लास्ट लेक्चर, अभी दो लेक्चर बस बचे हैं, इसके बाद ये खत्म। फिर अब हम लोग साइंस करेंगे और दूसरी हम मॉडर्न हिस्ट्री करेंगे। दो लेक्चर चलेंगे पैरेलल में। बाकी complete study for civil services को ज्वाइन करके और भी पेड इनिशिएटिव का आप लाभ ले सकते हैं, अपनी तैयारी को और चार चांद लगा सकते हैं।